आज मैं लेके आया हूं एसर का गेमिंग लैपटॉप है जिसका मॉडल है Aspire 7 A71579G, जो आता है i5 13 generation processor और RTX 2050 graphics के साथ है। तो देखते हैं सिमिलर लैपटॉप के कंपैरिजन में कैसा परफॉर्म करता है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Shiv Tech Smart में। अनबॉक्सिंग करते हुए डिटेल रिव्यू स्टार्ट करते हैं। तो कुछ इस तरीके का बॉक्स देखने को मिल जाता है और यहाँ एसर का मॉडल लिखा हुआ है जो भी मैंने आपको बताया था। और यहाँ मैं इंटरेस्टिंग बात बता दूं, अभी रिसेंटली में ये वाला मॉडल लॉन्च हुआ है। बॉक्स पे तो एमआरपी काफी दी हुई है, वो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कि ये कितने रुपए का मिल जाएगा। बॉक्स कंटेंट की बात करें तो सबसे पहले अपने को मिल जाती है यूजर मैनुअल, और यूजर मैनुअल क्या है, बुक ही है। और मुझे अच्छी बात लगी, यहाँ अपने को एक स्क्रू देखने को मिल रहा है एसएसडी को अपग्रेड करने के लिए, यानी कि इसमें फाइव वन टू जीबी की तो एसएसडी लगी हुई है और एक एक्स्ट्रा स्लॉट मिल जाता है, तो उसके लिए स्क्रू भी दिया है। एसर ने काफ़ी कुछ ध्यान रखा है। और एक मिल जाती है अपने को प्रीमियम क्वालिटी की पावर कॉर्ड, और साथ ही 120 वोट का एडाप्टर देखने को मिल रहा है। लाइटॉन कंपनी का है ये, वैसे एसर पर्सनली बनाती भी नहीं है, मुझे पता है। और यहाँ मैं क्या देख रहा हूँ, एचपी में ब्लू कलर की पिन देखने को मिल रही है और यहाँ पिंक कलर की। और फाइनली अपना लैपटॉप है। सबसे पहले इस लैपटॉप के फिजिकल ओवरव्यू की बात करूं तो यहाँ एसर की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और काफी फिनिशिंग में आपको लैपटॉप देखने को मिल रहा है। और इस लैपटॉप का वेट निकल के आता है ओनली टू के जी। देखो यहाँ मैं आपको बता दूं, गेमिंग लैपटॉप है, उसके अकॉर्डिंग टू के जी वेट कम देखने को मिल रहा है। और जैसे मैंने पावर कॉर्ड और एडाप्टर को इंक्लूड कर दिया तो वेट चला जाता है टू पॉइंट फाइव के जी के आसपास है। और इस लैपटॉप की अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो टोटल लैपटॉप पॉलीकार्बोनेट बिल्ड में देखने को मिल रहा है। वैसे बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी दी हुई है, जैसे मैं टॉप पे प्रेस कर रहा हूँ तो मुझे फ्लेक्स भी कम ही देखने को मिल रहा है। वहीं लैपटॉप के बॉटम में आप देख सकते हो फोर कॉर्नर रबर ग्रिप दी हुई है और रबर ग्रिप काफी थिक देखने को मिल रही है। देखो फ्रेंड, जितनी रबर ग्रिप थिक होगी उतना ही एयर फ्लो काफी अच्छे से हो पाएगा। और देख सकते हो काफी सारा एयर इंटेक देखने को मिल रहा है। ये लैपटॉप ड्यूल फैन सेटअप के साथ आता है और होने भी चाहिए क्योंकि फ्रेंड्स गेमिंग लैपटॉप है तो गर्म भी होगा ही। और यहाँ एसर की सील लगी हुई है। वैसे आप इन फ्यूचर में चाहो तो रैम को अपग्रेड वगैरह कर सकते हो, एसएसडी को भी अपग्रेड कर पाओगे। वारंटी का कोई इशू आपको देखने को नहीं मिलेगा। बॉटम में ही टू टू आठ के स्टीरियो स्पीकर दिए हुए हैं। और इस लैपटॉप में काफी सारे एयर एग्जॉस्ट देखने को मिल रहे हैं, लेफ्ट राइट और पीछे की तरफ। अब गेमिंग लैपटॉप है तो इतने एयर एग्जॉस्ट तो होने ही चाहिए। अब देखो फ्रेंड्स, गेमिंग लैपटॉप है तो देखते हैं इस लैपटॉप की टॉप लिड सिंगल हैंड से ओपन होती है या नहीं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो ओपन तो हो रही है, लेकिन हल्का सा बेस ऊपर की तरफ आ रहा है और मैक्सिमम आप टॉप लिड को यहाँ तक ले जा सकते हो। हिंज की क्वालिटी पर्सनली मुझे काफी शानदार देखने को मिल रही है और स्क्रीन बबल आपको इतना देखने को मिलेगा, ना ही तो ज्यादा है और ना ही कम है। और सामने की तरफ एसर की ब्रांडिंग मिल जाती है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपको बता दूं टू साइड नैरो बेजल्स देखने को मिल रहे हैं। ऊपर का बेजल थोड़ा मोटा है और नीचे की तरफ भी बेजल काफी बड़ा देखने को मिल रहा है। और मुझे अच्छी बात यह लगी, बेजल्स पे रबर ग्रिप्स दी हुई है, जैसा कि आप देख पा रहे हो। जब भी आप टॉप लिड को डाउन करोगे तो कीबोर्ड और डिस्प्ले के बीच में स्पेस बना रहेगा, जो कि पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और सामने की तरफ ही एसर की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और यहाँ ऊपर की तरफ पावर बटन दिया हुआ है। इस लैपटॉप में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलेगा, वैसे आप इसे इग्नोर कर सकते हो। वहीं इस लैपटॉप की अगर मैं कीबोर्ड की बात करूँ तो फुल साइज का one zone R G B backlit keyboard देखने को मिल जाता है। की ट्रेवल का स्पेस वो भी मुझे काफी शानदार देखने को मिला। और फ्रेंड्स 15.6 इंच का लैपटॉप है तो नमपैड भी आपको देखने को मिल जाएगा। और जैसे मैं कीबोर्ड पे प्रेस कर रहा हूं तो मुझे फ्लैक्स भी कम ही देखने को मिल रहा है। और मुझे एक इंटरेस्टिंग बात लगी, बैकलिट को कंट्रोल करने के लिए आपको फंक्शन स्टार बटन पे प्रेस करना रहेगा। इस बटन से आप डायरेक्टली ऑन ऑफ कर पाओगे और साथ ही प्लस माइनस बटन से आप कीबोर्ड की ब्राइटनेस को कम और ज़्यादा भी कर पाओगे। ओवरऑल कीबोर्ड की क्वालिटी पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छी लगी। वहीं इस लैपटॉप की अगर मैं ट्रैक पैड की बात करूँ तो नॉर्मल साइज का ट्रैक पैड दिया हुआ है जो विंडोज 11 के सारे ही जेस्चर को सपोर्ट करता है। और यहाँ मैं आपको बता दूं फुल्ली क्लिकेबल ट्रैक पैड आपको देखने को मिल जाता है। वैसे ट्रैक पैड की साइज को और इंप्रूव कर सकती थी कंपनी, लेकिन वही है गेमिंग लैपटॉप में वैसे ट्रैक पैड कम ही लोग यूज करते हैं। और इस लैपटॉप के पाम रेस्ट पे प्रोसेसर, ग्राफिक्स और साउंड की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। इस लैपटॉप के स्पेक्स और अपग्रेड्स देख लेते हैं क्या क्या देखने को मिल रहे हैं। तो इसमें मिलता है इंटेल का latest Intel core i five thirteen four twenty H processor है। इसकी मैक्सिमम क्लॉक स्पीड 4.6 गीगाहर्ट्ज तक जा सकती है। टोटल इसमें 8 कोर 12 थ्रेड और 12 एमबी की कैश मेमोरी देखने को मिल जाती है। देखो यहाँ मैं फ्रेंड्स आपको बता दूं 4 परफॉर्मेंस और 4 ही एफिशिएंट स्कोर देखने को मिलते हैं। ओवरऑल प्रोसेसर काफी शानदार देखने को मिल जाता है। मेमोरी की बात करें तो सिक्सटीन जीबी की D D R four thirty two hundred megahertz की रैम लगी हुई है सिंगल चैनल में, और आप मैक्सिमम में और इन फ्यूचर में अपग्रेड कर पाओगे। यहाँ मैं उम्मीद कर रहा था कि D D R five RAM मिलेगी, लेकिन यहाँ मुझे हल्का सा ड्रॉबैक देखने को मिल रहा है। फाइव वन टू जीबी की P C I N V M E gen three S S D दी हुई है, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड आपके सामने आई रही है। और फ्रेंड्स यहाँ भी जेन फोर एस एस डी रहती तो और ज़्यादा बेटर रहता, और साथ ही अपने को एक extra M dot two slot मिल जाता है, तो आप पर स्लॉट वन टी बी तक एक्सटेंड कर पाओगे। कनेक्टिविटी की बात करें तो लेटेस्ट वाईफाई 6 और ब्लूटूथ 5.2 दिया हुआ है, और वैसे लैन पोर्ट मिल ही रहा है तो मोस्ट ऑफ द टाइम आपको लैन से काफ़ी अच्छी स्पीड मिल जाएगी। और इसमें इंटीग्रेटेड जीपीयू देखने को मिल जाता है इंटेल यूएसडी ग्राफिक्स, एट जीबी की शेयर्ड मेमोरी के साथ आता है। और यहाँ मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, इसमें डेडिकेटेड जीपीयू देखने को मिल जाता है NVIDIA GeForce RTX 2050 G D D R six four GB का ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है, जो 55 वोट की टीजीपी के साथ आता है। तो फ्रेंड्स गेमिंग वाले पार्ट में देखेंगे 55 वोट की टीजीपी के साथ ये ग्राफिक्स कैसा परफॉर्म करता है। इस लैपटॉप की अगर मैं डिस्प्ले क्वालिटी की बात करूं तो 15.6 इंच की full HD IPS anti glare display दी हुई है। और मैं आपको वीडियो में बोलते रहता हूं कि आईपीएस डिस्प्ले में आपको काफ़ी नेचुरल कलर देखने को मिल जाएंगे।
साथ ही 250 निट्स की ब्राइटनेस और 45 percent N T S C colour gamut देखने को मिल जाता है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपको बता दूं डिस्प्ले काफी अच्छी है और गेमर्स का भी ध्यान रखा है क्योंकि गेमिंग लैपटॉप है। 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिल जाती है। यहाँ फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं जिस बजट में ये लैपटॉप आ रहा है डिस्प्ले आपको अच्छी ही मिल जाती है। और जैसा कि आप देख पा रहे हो कलर्स काफी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। आप अधिकतर मीडिया कंजप्शन वगैरह करते रहते हो तो आपके लिए ये वाली डिस्प्ले बेस्ट रहने वाली है। लेकिन यहाँ मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ, कलर एक्यूरेसी वाले काम इस लैपटॉप पे आप नहीं कर पाओगे, उसके लिए तो फिर 100% एस आर जी बी होनी चाहिए। इस लैपटॉप में काफी सारे पोर्ट्स दिए हुए हैं, तो लेफ्ट साइड में सिक्योरिटी स्लॉट मिल जाता है, one U S B three point two type A port, one U S B two point zero type A का पोर्ट दिया हुआ है। और यहाँ मैं आपको बता दूं अभी के टाइम पे 2.0 पोर्ट है। और मुझे एक इंटरेस्टिंग बात और लगी, हेडफोन और माइक के लिए आपको अलग से जैक देखने को मिल जाते हैं। वैसे कंटेंट क्रिएटर्स के लिए ये वाले जैक अच्छे ही रहते हैं। राइट साइड में R J forty five port मिल जाता है, one U S B three point two type C port दिया हुआ है जिसे आप ओनली फास्ट डाटा ट्रांसफर में यूज कर पाओगे, और एक micro S D card reader slot मिल जाता है। और बाकी के पोर्ट्स आपको पीछे की तरफ देखने को मिल जाते हैं। पावर इनपुट का पोर्ट दिया हुआ है, मिनी डीपी पोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा, एचडीएमआई पोर्ट दिया हुआ है, और अगर आप एचडीएमआई से आउटपुट लोगे तो इसके डेडिकेटेड जीपीयू से आपको आउटपुट मिलेगा। One USB three point two type C port दिया हुआ है जिसे आप ओनली फास्ट डाटा ट्रांसफर में यूज कर पाओगे। इस लैपटॉप के सीपीयू और जीपीयू की एक्चुअल परफॉर्मेंस टेस्ट करने के लिए मैंने इसमें मल्टीपल बेंचमार्क स्कोर टेस्ट किए हैं। तो सबसे पहले सिने बेंच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर्स आपके सामने हैं। ये हैं गीकबेंच 6 के सीपीयू और जीपीयू के स्कोर्स है, और ये हैं थ्री डी मार्क टाइम स्पाई के स्कोर्स सीपीयू और जीपीयू के, काफी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। और ये हैं क्रॉस मार्क के स्कोर, और इनके बेसिस पे आप अदर लैपटॉप से कंपेयर कर सकते हो। और लास्ट में जब मैंने इस लैपटॉप में पीसी मार्क 10 को रन कराया तो स्कोर्स आपके सामने आ रहे हैं 6000 के अप्रोक्स देखने को मिल रहे हैं। तो फ्रेंड्स ओवरऑल स्कोर्स वही आ रहे हैं जो मैं 13 जनरेशन से उम्मीद कर रहा था। और जब स्कोर्स इतने अच्छे देखने को मिल रहे हैं तो मैं उम्मीद कर रहा हूं इस लैपटॉप की परफॉर्मेंस भी काफी अच्छी मिलेगी। तो मैं उसी सेम फुटेज के साथ वीडियो रेंडर करने जा रहा हूं जो मैं हर लैपटॉप में टेस्ट कराता हूं। तो इस लैपटॉप ने टाइम लगाया वन मिनट टेन सेकेंड है। और जब मैंने इसमें वीडियो एनकोड किया four K to ten eighty P, एक मिनट की वीडियो फुटेज थी, तो इस लैपटॉप ने टाइम लगाया ओनली 48 सेकंड का। और जब मैंने लैपटॉप को बूट कराया तो ओनली 20 सेकंड में ही लैपटॉप बूट हो गया था। तो देखो फ्रेंड्स यहाँ परफॉर्मेंस इस लैपटॉप की काफी अच्छी देखने को मिल रही है। और बढ़ते हैं अब सबसे एक्साइटिंग पार्ट की तरफ, जिसका आप लोगों को बहुत बेसब्री से इंतजार होगा कि इस लैपटॉप की ग्राफिकल परफॉर्मेंस कैसे क्या देखने को मिलती है। तो सबसे पहले मैं प्ले करने जा रहा हूं GTA 5। गेम सेटिंग्स की बात करें तो मैंने इस गेम को फुल एचडी हाई सेटिंग्स पे प्ले किया है, और जैसा कि आप देख पा रहे हो सीपीयू 80 डिग्री के आसपास जा रहा है, जीपीयू 60 डिग्री तक पावर ड्रॉ कर रहा है, और जीपीयू मैक्सिमम पावर ड्रॉ कर रहा है 45 वोट तक है। और यहाँ मैं आपको बता दूं 55 वोट की टीजीबी के साथ ये ग्राफिक्स दिया हुआ है। रैम अप्रॉक्स एट जीबी के आसपास यूज आ रही है, और जैसा कि आप देख पा रहे हो 100 प्लस एफपीएस की फ्रेम रेट मिल रही है, मैक्सिमम 140 तक टच कर रही थी। और फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको बता दूं गेम काफी स्मूथ चल रहा है, और बाकी के हेडसेट्स आप स्क्रीन पे देख सकते हो। ओवरऑल गेमिंग परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। नेक्स्ट गेम में प्ले करने जा रहा हूँ Rise of the Tomb Raider. Game settings की बात करें तो मैंने इस गेम को फुल एचडी हाई सेटिंग्स पे प्ले किया है और डीएलएसएस को परफॉर्मेंस पे रखा है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो सीपीयू 80 डिग्री तक जा रहा है और जीपीयू 60 डिग्री तक और जीपीयू मैक्सिमम पावर ड्रॉ कर रहा है 45 वोट तक है और रैम अप्रॉक्स सेवन जीबी के आसपास यूज आ रही है। और जैसा कि आप देख पा रहे हो 100 एफपीएस की फ्रेम रेट मिल रही है और बाकी के सेट्स आपको स्क्रीन पे दिख ही रहे होंगे। फ्रेंड्स यहाँ गेम काफी स्मूथ चल रहा है और फैन की काफी अच्छी खासी नॉइज सुनने को मिल रही है। नेक्स्ट गेम में प्ले करने जा रहा हूँ World War Z. Game settings की बात करें तो मैंने इस गेम को फुल एचडी हाई सेटिंग्स पे प्ले किया है और जैसा कि आप देख पा रहे हो सीपीयू 90 डिग्री तक जा रहा है। वैसे यहाँ मैं आपको बता दूं कभी कभार सीपीयू 95 डिग्री के आसपास भी जा रहा था। वैसे स्टेबिलिटी की बात करूं तो 80 से 90 डिग्री के आसपास सीपीयू का टेम्परेचर देखने को मिल रहा था और जीपीयू 60 डिग्री तक है और जीपीयू मैक्सिमम पावर ड्रॉ कर रहा है 45 वोट तक है। रैम अप्रॉक्स 12 जीबी के आसपास यूज आ रही है और जैसा कि आप देख पा रहे हो 70 एफपीएस की फ्रेम रेट मिल रही है और बाकी के सेट्स आपको स्क्रीन पे दिख ही रहे होंगे। यहाँ मैं फ्रेंड्स आपको बता दूं काफी ग्राफिक ओरिएंटेड गेम था, इसी वजह से 70 एफपीएस की फ्रेम रेट देखने को मिल रही है और मुझे गेम में ग्राफिक्स और विजुअल्स काफी रियलिस्टिक देखने को मिले हैं। यहाँ भी गेम काफी स्मूथ चल रहा है। और लास्ट में एक और गेम टेस्ट करके देख लेते हैं गॉड ऑफ वॉर। और फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको बता दूं इस गेम में देखते हैं कैसी क्या परफॉर्मेंस है ये लैपटॉप अपने को प्रोवाइड करवाता है। गेम सेटिंग्स की बात करें तो मैंने इस गेम को फुल एचडी लो सेटिंग्स पे प्ले किया है और फ्रेंड्स आपको पता है कि गॉड ऑफ वॉर के लिए कम से कम एट जीबी का ग्राफिक्स कार्ड होना ही चाहिए, तब जाके आपको मैक्सिमम परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। इसी वजह से मैंने लो सेटिंग्स पे प्ले किया है और जैसा कि आप देख पा रहे हो सीपीयू 80 डिग्री के आसपास जा रहा है और जीपीयू 80 डिग्री तक और जीपीयू मैक्सिमम पावर ड्रॉ कर रहा है 45 वोट तक है। रैम अप्रॉक्स 10 जीबी के आसपास यूज आ रही है और जैसा कि आप देख पा रहे हो 60 एफपीएस की फ्रेम रेट मिल रही है और यहाँ भी गेम काफी स्मूथ चल रहा है। और फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको बता दूं जब आप गेमिंग करोगे तो आपको फैन की काफी अच्छी खासी नॉइज सुनने को मिलेगी। वैसे आपको पता है कि जब आप गेमिंग करोगे तो हेडफोन वगैरह लगा ही लोगे। और फ्रेंड्स अगर इस लैपटॉप की ग्राफिकल परफॉर्मेंस की बात करूं तो मैंने इसमें 4 गेम प्ले किए हैं और ग्राफिक्स परफॉर्मेंस मुझे इस लैपटॉप की काफी शानदार देखने को मिल रही है RTX 2050 के साथ। मैंने तकरीबन फ्रेंड्स 50,000 के बजट में काफी सारे लैपटॉप्स के रिव्यूज किए हैं, लेकिन इस लैपटॉप की जो परफॉर्मेंस मिली है ना वो वन ऑफ द बेस्ट है। और गेमिंग लैपटॉप है तो आप लोगों का काफी मेजर क्वेश्चन यही रहता है कि बैटरी बैकअप कितना मिलेगा। इस लैपटॉप में 4 सेल 54 वाट आवर की बैटरी लगी हुई है। देखो फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको बता दूं गेमिंग लैपटॉप है तो आप बैटरी बैकअप से ज्यादा उम्मीद मत रखना। और मैंने इसमें टेस्टिंग की थी पीसी मार्क 10 की और मैंने इंटरनेट ब्राउजिंग वगैरह की, कुछ बेसिक से टास्क किए, मूवी वगैरह देखी, तो मुझे ज्यादा से ज्यादा 3 घंटे के आसपास बैटरी बैकअप देखने को मिला है नॉर्मल यूजेज में। अगर आप लैपटॉप पे गेमिंग करोगे तो फिर बैटरी बैकअप आपको एक घंटे के आसपास ही देखने को मिलेगा। वैसे मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है कि जब भी आप गेमिंग करो तो चार्जर प्लग करके ही गेमिंग करो, तभी आपको एक्सट्रीम परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। तो कुछ इस तरीके की आपको वेबकैम की क्वालिटी देखने को मिलेगी। एच डी वेबकैम दिया हुआ है और वेबकैम की क्वालिटी मुझे ठीक ठाक देखने को मिल रही है। और अभी आप जो ऑडियो सुन रहे हो वो इसी के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है। बताना कमेंट्स करके आपको वेबकैम की और ऑडियो की क्वालिटी कैसी लगी। इस लैपटॉप में आप डे टू डे टास्क तो आसानी से कर ही पाओगे और साथ ही सीपीयू काफी पावरफुल लगा हुआ है, तो आप सीपीयू इंटेंसिव टास्क भी आप आसानी से कर सकते हो। थ्री डी मॉडलिंग वगैरह हो गई, टेन एटी पी की एडिटिंग बटर स्मूथ आप कर सकते हो। देखो फ्रेंड्स, ओवरऑल इस लैपटॉप की परफॉर्मेंस ने मुझे काफी इंप्रेस किया है। अगर मैं इस लैपटॉप की अभी प्राइस की बात करूं तो शायद अभी ये लिस्टेड है फिफ्टी थाउजेंड के आसपास है और आपको पता ही है कि दिवाली की सेल में कितने ह्यूज डिस्काउंट है देखने को मिल रहे हैं। और इसी सेम मॉडल में थर्टी फिफ्टी भी मिल रहा है, उसकी प्राइस शायद फिफ्टी सेवन के आसपास है और वही है कार्ड डिस्काउंट के बाद है आपको और अच्छे खासे डिस्काउंट देखने को मिल जाएंगे। इस लैपटॉप की अगर मैं ड्रॉबैक की बात करूं तो मक स्विच आपको देखने को नहीं मिलेगा, साथ ही आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस भी इस लैपटॉप में देखने को नहीं मिलेगा। वैसे डाउनलोड वगैरह आप कर सकते हो। और टाइप सी पोर्ट से आप डिस्प्ले आउटपुट नहीं ले पाओगे, पावर डिलीवरी को ये वाला पोर्ट सपोर्ट नहीं करता है। और कहीं ना कहीं मैं आपको बता दूं friends, D D R four RAM दी हुई है, अगर D D R five RAM रहती तो और भी बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको बता दूं जिस बजट में ये लैपटॉप आ रहा है इन सभी चीजों को आप इग्नोर कर सकते हो। और काफी सारे व्यूअर्स कमेंट्स करते रहते हैं कि हम गेम कहां से डाउनलोड करें, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस कहां से डाउनलोड करें, तो फ्रेंड्स हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, सभी सोल्यूशन आपको वहां मिल जाएंगे। सो आई होप आपके लिए ये वाला वीडियो यूजफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस लैपटॉप के रिगार्डिंग आपका कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करके बताना। और आप मुझे बताना पहले से कि आप ये वाला लैपटॉप यूज कर रहे हो तो बाकी के व्यूअर्स को भी और हेल्प हो जाएगी। So thanks for watching, have a nice day, जय हिंद, वंदे मातरम।